हेलो गाइस, मैं Lakshmi Chauhan parlour tips and touchup से हमें दिखानी है हिम्मत नहीं छोड़ना है, धैर्य और करते रहना है प्रैक्टिस। सो प्रैक्टिस ज़रूरी है, इसलिए प्रैक्टिस करते रहेंगे। सो मैं यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फेस कर रही हूँ क्लीन, और ये है वी एल सी सी का क्लिनजिंग मिल्क। सो मैं इसे कर रही हूँ फेस को क्लीन। तो मैं आज आपको बता दूँ कि मैं आज क्या करने वाली हूँ। मैं आपको दिखा रही हूँ कि आपको ब्राइड पर किस तरीके से last fecial के साथ में bleach देना है। सो, मैं आपको वही बता रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर अपनी ब्राइड को, क्योंकि इनकी सत्ताईस तारीख की शादी है, सो last fecial दिया है मैंने इनको आज, तो इसीलिए। तो अभी क्या करना है अपन को, last fecial में मैंने इनको bleach bleach भी दिया है। तो उन्होंने फुल बॉडी bleach तो नहीं लिया है, लेकिन नॉर्मली इन्होंने नॉर्मली ही bleach लिया है फेस का। तो अब मुझे अपनी ब्राइड पे काम करना है तो मुझे उसी तरीके से करना होगा, थोड़ा अच्छे तरीके से करना होगा। तो इसीलिए तो मैंने अच्छे तरीके से इनको बैक वैक अच्छे से इंक्लूड करके उसके बाद bleach किया है। तो मैंने आप मैंने सोचा आप लोगों को भी दिखा दूँ। सो, आपको किस तरीके से करना है वो दिखाया है। तो आपको पहले अच्छे तरीके से करना है क्लींजिंग। तो अगर आपको, जैसे बहुत से लोग होते हैं इनको क्लींजिंग में भी प्रॉब्लम होती है, नहीं समझ में आता कि कौन से स्ट्रोक से करें, कैसे हाथ चलाएं, कैसे क्लींजिंग करें। तो आप बहुत ज़्यादा स्ट्रोक्स नहीं करने होते हैं हमें क्लींजिंग में। जब भी हम क्लींजिंग करते हैं हमें बस दो तीन स्ट्रोक ही लेना होता है, स्टेप दो तीन स्टेप ही करने होते हैं। जैसे अभी जो मैं कर रही हूँ सर्कुलर मोशन में, क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज, तो इस तरीके से राउंड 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 करते जाइए आप छोटे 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 सेक्शंस में, और इस तरीके से आपको सीज़र स्ट्रोक करना है। और फिर आपको लिप्स के ऊपर जिग जैग करते हुए करना है सीज़र स्ट्रोक। और इस तरीके से आपको राउंड राउंड करते हुए पूरे फेस को आपको कम से कम चार से पाँच मिनट तक आपको यही स्टेप बार बार रिपीट करने होते हैं फेस पर। इस तरीके से आप चीक्स पर एस और एट बनाते जाइए। देखिए हर चीज़ की आप प्रैक्टिस करोगे तब आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा, आपका हाथ भी चलेगा। तो जब भी मैं आपको वीडियो बताती हूँ आप अपने घुटने के ऊपर ना इन स्टेप्स को किया कीजिए ताकि आपका हाथ चलने लगे, सेट होने लगे और समझ में आने लगे। तो और या फिर आप अपने घर पे किसी का भी, अपने फैमिली में किसी का भी कर सकते हो, कोई भी क्रीम ले लीजिए या फिर आप कुछ भी जिससे आप आपका हाथ अच्छे से स्मूथली चले और आप अच्छे से स्टेप कर पाओ। फिर उसके बाद जब आप क्लींजिंग कर लोगे तो पाँच मिनट मैंने यहाँ पर क्लींजिंग की है। उसके बाद मैंने इस तरीके से फेस को टिश्यू पेपर की हेल्प से कर दिया है क्लीन। अब हम क्या करेंगे, अब हम अच्छे से टॉवल से सुखा लेंगे फेस को, ताकि फेस पर पानी नहीं रहना चाहिए और गीला नहीं होना चाहिए फेस, इसीलिए तो आप अच्छे तरीके से फेस को सुखा लेंगे। और उसके बाद आप चाहो तो बैक पर भी क्लींजिंग कर सकते हो, क्योंकि हम बैक पर भी करने वाले हैं bleach, इसलिए। या फिर आप लास्ट में लास्ट में कर देना। तो यहाँ पर मैंने क्लीन, यहाँ पर मैंने क्या किया है, bleach को पहले ही बना के रेडी कर लिया है।
तो जब मैंने क्लींजिंग स्टार्ट की थी उससे पहले ही मैंने bleach को रेडी कर लिया। अगर आपको bleach कैसे बनाते हैं आपको वो जानना है तो आप मेरे चैनल पर और भी bleach से रिलेटेड वीडियो डले हुए हैं, आप मेरे चैनल पर जाइए और प्लेलिस्ट में जाके देखिए, वहाँ पर bleach की मैंने अलग से वीडियो डाले हुए हैं, तो आप वहाँ पर देख सकते हो। मैंने हर तरीके की स्किन के लिए bleach को बताया है। तो जब आप bleach करते हो तो आपको ऊपर की डायरेक्शन में करना होता है। तो देखिए ऊपर जब हम कान के पास करते हैं तो बहुत से लोगों को ना थोड़ा सा दिक्कत होता है कि कान के पास के ज़्यादा बाल नहीं होने चाहिए गोल्डन, क्योंकि वो फिर दिखाई देने लगते हैं। सो आपको इस तरीके से बालों को ऊपर की तरफ खींच के पकड़ लेना है और फिर आपको bleach अपोजिट डायरेक्शन में लगा देना है। सो, इसी तरीके से मैं पूरे फेस पर लगा दूँगी। देखिए इस तरीके से यहाँ कान के पास आप बालों को ऊपर खींच के पकड़ लीजिए ऐसे और फिर इस तरीके से लगा दीजिए। तो इसी तरीके से आपको दूसरी साइड भी लगा लेना है। तो अभी मैं जब दूसरी साइड लगाऊँगी तो आप सही से देखिएगा, आपको सही से समझ में आएगा। और आपको फोरहेड पर क्या करना है, फोरहेड पर भी आपको बहुत ही आराम से काम करना है, क्योंकि आईब्रो पर bleach नहीं लगना चाहिए और एक्स्ट्रा जो हमारे सर के बाल होते हैं उन पर भी नहीं लगना चाहिए। और हाँ, माथे पे जो बाल आ रहे हैं वो आप कर सकते हो, उनको कर दीजिए, क्योंकि वो आप क्लीन करोगे ही, या तो आप वैक्स से करोगे या फिर आप रेज़र से करोगे या फिर आप थ्रेड से करोगे वो। तो देखिए मैं कर रही हूँ ना, यहाँ पे मैंने किस तरीके से ऊपर की साइड बालों को पकड़ा पकड़ा हुआ है कान के ऊपर, और फिर मैं इस तरीके से bleach लगा रही हूँ ऊपर की तरफ। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से आपको इस तरीके से ही bleach को लगा लेना है अच्छे तरीके से। पूरे फेस पर इक्वली आपको bleach पूरे फेस पर इक्वली लगाना है और अपर डायरेक्शन में ही लगाना है, अपोजिट डायरेक्शन में। जिस डायरेक्शन में हमारा बाल, हमारे फेस का बाल मोस्टली नीचे की तरफ होता है तो हमें ऊपर की तरफ लगाना होता है bleach को। इससे क्या होता है ना, bleach बहुत जल्दी काम करता है और अच्छे से टैनिंग रिमूव कर देता है और पूरा अच्छे से जड़ से अच्छे से बाल आपके स्किन कलर का हो जाता है। सो आपको उसी तरीके से करना है। उसके बाद मैंने फेस पर भी इसी तरीके से किया है। मैंने नेक की साइड के बालों को जो हमें थोड़ा डिस्टर्ब करते हैं बाल, उनको हमें पीछे की साइड इस तरीके से कर लेना है और फिर हमें इस तरीके से नेक पर भी कर देना है अच्छे तरीके से। सो आप फेस और नेक को साथ में इंक्लूड करके ही चलोगे, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हो ना तो क्या होता है, आपके फेस का कलर और नेक का कलर अलग-अलग दिखाई देता है और वो अच्छा नहीं लगता है। तो आपको वो भी ध्यान में रखना है। और जब भी हम ब्राइड पे काम करते हैं तो, तो हमें थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रखना होता है। सो मैंने यहाँ पर क्लींजिंग कर ली है, उसके बाद मैंने टिश्यू से क्लीन कर लिया है, फिर मैंने अच्छे से टॉवल से क्लीन कर लिया है, सुखा लिया है। और फिर मैं यहाँ पर अपोजिट डायरेक्शन में ही देखिए पीठ पर भी मैं bleach लगा रही हूँ बैक पर। तो जितना एरिया हम ब्लाउज़ में ओपन रखते हैं, ब्लाउज़ में जितना एरिया पीछे ओपन रहता है गले पर, उतना पूरा मैंने अच्छे से कवर किया हुआ है।
तो आपको भी अगर आप ब्राइड पर काम कर रहे हो, आप प्री bridal दे रहे हो और उन्होंने ज़्यादा bleach नहीं लिया है तो ये आप अपनी तरफ से भी कर सकते हो। उससे क्या है, क्लाइंट को थोड़ा सा अच्छा लगता है, उसे लगता है कि हाँ आपने उन्हें एक्स्ट्रा एक दो सर्विस दी हुई है, तो वो भी अपने साथ एक दो क्लाइंट लेकर ही आता है, क्योंकि हर कोई क्योंकि इसको क्या कहते हैं ना, इसको कहते हैं जो मुंह से मार्केटिंग हो रही है ना, जब क्लाइंट आपका खुश होकर जाता है तो वो दूसरी जगह बताता है, अपने घर में बताता है, फैमिली आसपास सब जगह बताता है, तो वो भी अपनी मार्केटिंग ही कर रहा है। तो अच्छा है ना, अगर हम उसको खुश करेंगे तो वो हमारी जाके मार्केटिंग करेगा बाहर जाके, तो हमारे पास और ही क्लाइंट आएगा। तो इसीलिए आप अच्छे से काम कीजिए और उन्हें अच्छे से सर्विस देंगे तो वो भी खुश होंगे और वापस आएंगे। अपन पंद्रह मिनट ना bleach को छोड़ने, छोड़ेंगे तो मैंने पंद्रह मिनट तो नहीं, दस मिनट बाद ही मैंने bleach को एक बार चेक कर लिया है इस तरीके से। तो आप अपर लिप्स पर चेक कर लीजिए या फिर आप कान के पास जो बाल होते हैं वहाँ पर आप चेक कर सकते हो अच्छे तरीके से। और अभी बाल अच्छे से नहीं हो पाया था तो मैंने और एक बार करने के लिए मैंने थोड़ा सा पूरे फेस पर फिंगर फिंगर से ना राउंड राउंड करके bleach को एक बार और फैला दिया है। इससे क्या होता है, थोड़ा क्लाइंट को रिलैक्स फील हो जाता है, क्योंकि bleach क्या है, इरिटेट करती है, थोड़ी सी लगती है, सो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके क्लाइंट को ज़्यादा लग रही है ना तो तुरंत ही bleach को रिमूव कर दीजिए, आप एक बार उनसे पूछ ज़रूर लीजिए। उसके बाद मैंने तीन मिनट और छोड़ा है bleach को, और उसके बाद ही मैंने तीन मिनट में मुझे दिखा कि हो गया है। थोड़ा अपर लिप्स पर मुझे हल्का सा मालूम पड़ रहा था कि अभी हल्का सा रह गया है, बाकी पूरे फेस पर मुझे सही लग रहा था, तो फिर मैंने पूरे फेस का निकाल दिया। देखिए इस तरीके से आप इस तरीके से किसी भी स्पैचुला से इस तरीके से क्लीन कर सकते हो। इससे क्या होता है ना, थोड़ा सा जल्दी क्लीन हो जाता है, अदरवाइज़ bleach जो फूल जाता है ना, फिर अपन को बार बार कई बार टिश्यू पेपर से क्लीन करना पड़ता है। सो इसीलिए तो आप एक बार ऐसे कर लेंगे ना तो बहुत जल्दी फटाफट से एक से दो बार में ही क्लीन हो जाएगा आपका फेस अच्छे तरीके से, आपके क्लाइंट का फेस है ना। और आपको कहीं भी कोई मिस्टेक दिखाई दे रही हो तो प्लीज़ उसको अवॉइड करिएगा, और उसके लिए सॉरी भी, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और आप लोग, मैं कितना मेहनत कर रही हूँ आपको दिख रहा है, आप लोगों को बता भी रही हूँ सबको, जहाँ मुझे प्रॉब्लम रही है मैं वो चीज़ें भी बता रही हूँ आपको। So please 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 video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। और अच्छे तरीके से अब अपन क्या करेंगे, फेस को क्लीन कर लेंगे ऐसे टिश्यू पेपर की हेल्प से। आपको कहीं पर भी bleach नहीं रहना चाहिए, अच्छे से पोंछ लेंगे। और आप एक दो बार अच्छे से फेस को क्लीन करने से पहले टिश्यू को भी आप अच्छे से क्लीन कीजिए, उसके बाद फेस को क्लीन कीजिए, है ना। अब क्लाइंट को लग रहा था कि उसके फेस पर हल्का सा रेडनेस हो गया है चीक चीक्स एरिया पर, मतलब गालों पर। सो उनको बोल देंगे कि वो ज़्यादा पैनिक ना हो, हल्का सा हुआ है वो कोई नहीं, वो ठीक हो जाएगा। अभी जब अपन फेशियल करते हैं, मसाज करते हैं, देन वो ठीक हो जाता है। अगर आपके क्लाइंट के फेस पर ज़्यादा हो गया है, रेडनेस ज़्यादा हो गई है, तो आपको क्या करना है, आपको उनको एलोवेरा जेल से मसाज दे दे दीजिए दे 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 दीजिए मतलब एक से दो मिनट। या फिर आपको आप बर्फ़ का कोई भी टुकड़ा ले लीजिए, उसको किसी टिश्यू पेपर में रखिए। डायरेक्ट आपको बर्फ़ नहीं लगाना है फेस पर। आप टिश्यू पेपर में रखिए उसको, बर्फ़ को, और उसके बाद आप चीक्स पर थोड़ा थोड़ा सा हल्का हल्का सा दो मिनट के लिए आप मसाज कर दीजिए, उससे राउंड राउंड करते हुए हल्के हल्के। तो उससे क्या हो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो अब आप क्लीन कर लेंगे पूरा। बैक एरिया मैंने लास्ट में क्लीन किया है, सो ताकि बैक पर भी अच्छे से हो जाए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब।